हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। CURRENT AFFAIR के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों इस वीडियो में करेंगे, जो आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चंस का सिलसिला शुरू करते हैं। हर वर्ष 8 मार्च को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, 8 मार्च को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पूछता है क्वेश्चन सीधा सा एग्जाम में, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। ऑप्शन आपको एग्जाम में देगा 8 मई, 8 जून, 8 मार्च, इस प्रकार के ऑप्शन आपके एग्जाम में रहते हैं। सभी ऑप्शन आपको 8 के मिलेंगे। अगर आपको परमानेंट बिल्कुल पूरे तरीके से ध्यान है कि भी 8 तारीख को मनाया जाता है तो ये आपका राइट आंसर रहेगा 8 मार्च। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, पनामा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अनुमोदन करने वाला सतानवे सदस्य बना है। पनामा जो देश है दोस्तों वो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसओ इंटरनेशनल सोलर ऑर्गेनाइजेशन या दोस्तों इसका जो है ना सतानवा सदस्य बना पनामा। आईएसओ का जो हेडक्वार्टर है वो है हरियाणा के गुरुग्राम जिले में। जी हाँ दोस्तों, इंटरनेशनल सोलर जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है, ये सतानवा सदस्य पनामा बना है, हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर की राजधानी इम्फाल में 5 दिवसीय पूर्वोत्तर भारत फिल्म महोत्सव 2024 संपन्न हुआ है। तो जो ईस्टर्न स्टेट है दोस्तों उनमें जो 5 दिवसीय भारत फिल्म महोत्सव चला है 2024, ये मणिपुर की राजधानी इम्फाल में संपन्न हुआ है। उसके बाद है नरेश कुमार इस्लामिक गणराज्य मॉरिटानिया भारत के नए राजदूत बने हैं। तो मोरी मॉरिटानिया में इस्लामिक गणराज्य के जो ना नरेश कुमार भारत के नए राजदूत बने हैं, नरेश कुमार इस्लामिक जो गणराज्य में। उसके बाद यतीन भास्कर दुग्गल ने पाँचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार जीता। दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपका, यतीन भास्कर दुग्गल ने पाँचवें जो राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव है 2024 का, इसमें ये प्रथम पुरस्कार जो है जीता है। उसके बाद है केंद्रीय रेल और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने नीति आयोग का नीति फॉर स्टेटस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। यानी कि किसी भी जो दोस्तों आपको जानकारी लेनी है नीति आयोग से संबंधित, वो उस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया, वहाँ से वो जानकारी प्राप्त कर सकता है। केंद्रीय रेल और आईटी मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव, ये यहाँ से ध्यान रखिएगा। उसके बाद है हाल ही में चीन और मालदीव देश के बीच सैन्य सहायक समझौता हुआ है। तो जो सैन्य सहायक समझौता हुआ किन देशों के बीच हुआ है? तो चीन और मालदीव। चीन और मालदीव दोनों ही भारत के दोस्तों पड़ोसी देश हैं। हाल ही में असम के माजुली मुखौटे और पांडुलिपि पेंटिंग को जीआई टैग का दर्जा मिला है। ये जीआई टैग से दोस्तों रिलेटेड बहुत सारे जो ना एसएससी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं, फिर भी ध्यान रखिएगा हरियाणा वगैरह के एग्जाम में कई बार पूछ लिए जाते हैं कि भी जो असम के माजुली मुखेटे और पांडुलिपि पेंटिंग, इनमें पूछेगा कि ये किस जिले से संबंधित है, किस भारत के राज्य से संबंधित है, इनको हाल ही में जीआई टैग दिया गया। तो ध्यान रखना असम में ये रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्पेसएक्स कंपनी ने प्रदूषणकारी तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए मीथेन सेट लॉन्च किया है। मीथेन सेट एक ऐप है दोस्तों, एक तरीके से ये इसको लॉन्च किया गया, एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया मीथेन सेट ऐप। किसने लॉन्च किया है? स्पेसएक्स, ये याद रखिएगा। विमानन परीक्षण मानकों को उन्नत करने के लिए एयरबस ने डबल I am Mumbai के साथ समझौता किया है। तो ये किसने किया अभी किस आईआईटी के साथ या किस इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट के साथ ये किया गया है? तो ये मुंबई के साथ किया गया है विमानन परीक्षण, जो एयरपोर्ट वगैरह पर उनकी जो चेकिंग है या एक तरीके से जो <clears throat> daily परीक्षण है दोस्तों, उसके लिए ये समझौता किया गया है। उसके बाद आगे चलते हैं, ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते। क्वेश्चन पूछेगा ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते किस विभाग ने चलाया, किस डिपार्टमेंट ने चलाया है? तो ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते सबसे पहले बात रिलेटिव किससे दोस्तों? तो ये दोस्तों आरपीएफ की एक पहल है। आरपीएफ यानी कि railway protection force, railway police force दोस्तों। ये ऑपरेशन जो नन्हे फरिश्ते हैं वे खोए हुए या अपने परिवारों से अलग हुए छोटे बच्चों को उनके परिवारों से मिलाने के लिए एक पहल आरपीएफ के द्वारा चलाई गई है। ऑपरेशन मुस्कान भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑपरेशन मुस्कान से ही बहुत बारी क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं, तो वो भी रेलवे की तरफ से ही चलाया गया था, अब चलाया गया ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद ताइवान विश्व में अर्धचालकों का सबसे बड़ा उत्पादक जो है वो बन गया है। ताइवान अर्धचालक होते हैं दोस्तों सेमीकंडक्टर, हाफ सेमी कंडक्टर जो जर्मेनियम वगैरह से बने होते हैं। उसके बाद टाटा समूह धोलेरा में देश का पहला फैब बनाएगा। देश का पहला फैब कहाँ पे बनेगा? तो दोस्तों ये टाटा समूह बनाएगा धोलेरा में। उसके बाद पूर्वोत्तर ने अपनी पहली सेमीकंडक्टर इकाई असम में मिलेगी। पूर्वोत्तर जो स्टेट है दोस्तों, ईस्टर्न जो स्टेट है, उनको अभी सेमीकंडक्टर की बात ही कर रहा था मैं दोस्तों, इनको जो सबसे पहली इकाई कहाँ लगेगी? पूर्वोत्तर भारत की बात चल रही तो असम में। असम में इस इकाई में दोस्तों लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपए इसमें निवेश जो है वे <clears throat> होंगे। उसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है भारत में 10 मार्च को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल स्थापना दिवस मनाया जाएगा, यानी सी I S F day दोस्तों। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जो दिवस है वो 10 मार्च को जो है ना मनाया जाएगा। उसके बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12 मार्च को मॉरिशस के राष्ट्रीय दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होंगी। कौन? भारत की राष्ट्रपति जो है इसमें शामिल होंगी। अगला क्वेश्चन है देवेंद्र झाझड़िया। देवेंद्र झाझड़िया दोस्तों राजस्थान से रिलेटेड हैं, पैरा ओलंपिक के खिलाड़ी हैं। इनको भारतीय पैरालंपिक समिति पीसीआई के नए अध्यक्ष इनको बनाया गया है। पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? देवेंद्र झाझड़िया, राजस्थान से संबंध रखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने टेस्ट क्रिकेट में 700 विकेट लेने वाले दुनिया के पहले विकेट जो है ना गेंदबाज बने हैं। तो दोस्तों ये कौन रहेंगे? जेम्स एंडरसन इंग्लैंड के तेज गेंदबाज है। 700 विकेट इन्होंने हाल ही में जो भारत की घरेलू सीरीज थी क्रिकेट टेस्ट श्रृंखला, इसमें पूरे किए हैं।
हाल ही में दोस्तों रमेश सिंह अरोड़ा पाकिस्तान में जो पंजाब प्रांत के पहले सिख प्रधानमंत्री बने हैं, पहले सिख मंत्री बने दोस्तों, माफ कीजिएगा प्रधानमंत्री नहीं, पहले सिख मंत्री कौन बने हैं जो ना पंजाब प्रांत में सिख जो एक तरीके से प्रांत है, पंजाब का प्रांत है जो सिख से रिलेटेड है, सिखों से रिलेटेड है, तो रमेश सिंह इनका नाम रहेगा। <coughs> उसके बाद केंद्रीय मंत्री, रेल मंत्री है तो दोस्तों IT मंत्री अश्विनी वैष्णव में बेंगलुरु में भारत का सबसे तेज मल्टी प्रोटोकॉल लेवल स्विचिंग जो राउटर है वो पेश किया है। ये कंप्यूटर से संबंधित है। जो मल्टी प्रोटोकॉल लेवल स्विचिंग दोस्तों सबसे तेज सबसे फास्ट ये रहेगा, ये बेंगलुरु में इन्होंने किया है। उसके बाद झारखंड के चाईबासा में तीन दिवसीय डेयरी मेला एवं कृषि प्रदर्शनी जो है वो शुरू हुई है। अगला क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश के बीच चौवनवां महानिदेशक स्तर का सम्मेलन जो हुआ है वो कहाँ पे हुआ दोस्तों? नई दिल्ली राइट आंसर रहेगा, भारत और बांग्लादेश के बीच। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शहीद राजा हसन खां मेवाती की पंद्रह फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। ये हरियाणा के मेवात में रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन हरियाणा पुलिस में आने की पूरी पूरी संभावना इस क्वेश्चन की रहेगी। तो भारत में आपकी जगह हरियाणा में, हरियाणा के मुख्यमंत्री सीएम जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल, इन शहीद हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज भी जो मेवात में स्थापना की गई थी 2007 के अंदर। तो दोस्तों पंद्रह फुट ऊँची ऊंची इनकी जो है प्रतिमा का जो अनावरण किया है मनोहर लाल ने, ये मेवात ही राइट आंसर इसका रहेगा। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आज का, राष्ट्रीय अभिलेखागार ने अपना एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। तो जो अभिलेखागार है दोस्तों है, इसने हाल ही में अपना एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। तो ये दोस्तों ये कुछ CURRENT AFFAIR के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आगामी एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना दोस्तों यहाँ से इनकी रहेगी। वीडियो शेयर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।